हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे। मेरा नाम है सुनील अधिकारी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। आज के वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बेस्ट बुक्स देखने वाले हैं आपके चहीते एग्जामिनेशन की। एसएससी का मल्टीटास्किंग स्टाफ का एमटीएस का जो रिक्रूटमेंट निकलता है हर साल, उसकी बेस्ट बुक हम देखने वाले हैं। साल चल रहा है अभी 2022 और अब से आज की डेट से एक हफ्ते बाद ही इसका रिक्रूटमेंट की अनाउंसमेंट होने वाली है। नियर अबाउट हर साल मार्च के मिड में या फिर एंड में इसका रिक्रूटमेंट निकल जाता है। तो सीट की पेटी बांध लीजिए इस एग्जामिनेशन के। देखिए जरूरी नहीं होता, कई बच्चे क्या करते हैं, रिक्रूटमेंट निकलता है, नोटिफिकेशन आता है, उसके बाद आप तैयारी करते हैं, तब टाइम कितना बचता है, डेढ़ महीना, दो महीना। लेकिन अगर आप थोड़े बहुत समझदार बच्चे हैं तो आप इसकी प्रिपरेशन पहले से ही करेंगे। अच्छी बुक ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी आपको जैसे भी पढ़ना है, कोचिंग लेनी है, आप सेल्फ स्टडी कर कर भी इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकते हैं। आज का वीडियो सिंपल रखेंगे, बेस्ट बुक मैं बताने वाला हूं। अच्छा, दोनों कैटेगरी के बच्चे के लिए आज का वीडियो खास होने वाला है। दो कैटेगरी कौन सी? पहली कैटेगरी के बच्चे हैं कि सर हमें अलग अलग जो सेक्शन है ना, मैथ है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, जीके है, उनकी बुक्स नहीं पढ़नी है, हमें सिर्फ सर एक बुक बता दो, गाइड बता दो जिसमें सारे के सारे सेक्शन आ जाए, हम वो पढ़ लें, थोड़े बहुत प्रीवियस ईयर पेपर उसमें हो, सैंपल पेपर उसमें हो, तो हमारे लिए ठीक रहेगा। एक से दो बुक बता दो ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा हमें नहीं पढ़ना है। तो एक कैटेगरी के वो बच्चे हो गए। दूसरी कैटेगरी के हमारे होनहार बच्चे हैं जिनके पास टाइम है और थोड़ा सा माइंडेड है, थोड़ा सा डीप स्टडी करना चाहते हैं, सीजीएल के लिए भी, सीएचएसएल के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, तो उनको मैं इंडिविजुअल सेक्शन की भी बुक बताने वाला हूं। पूरा क्लियर? मैथ की अलग, रीजनिंग की अलग, जीके की अलग, इंग्लिश की अलग, डिस्क्रिप्टिव के लिए भी अलग, सब कुछ बताने वाला हूं, राइट। चलिए बातें हो गई बहुत ज्यादा, चलिए वीडियो में बढ़ते हैं आगे। देखिए सबसे पहले मैं आपको बुक्स के नाम बताऊंगा, बुक्स की आपको झलक दिखाऊंगा, आपको कैसी है बुक, प्लस आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक प्रोवाइड करा रखा है। जैसे ही वो लिंक को आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये सुंदर सी विंडो आएगी जो कि अभी आपको दिख रही है। उस विंडो पे आप आ जाएंगे। सीक्वेंशियली मैंने आपको चीजें अरेंज कर रखी है, पहले कौन सी परचेस करनी है, दूसरी कौन सी परचेस करनी है, सब कुछ मैं समझाने वाला हूं, राइट। देखिए सबसे पहले उन बच्चों के लिए जिनको सारे सेक्शन की नहीं पढ़नी है, एक ही बुक में सब कुछ पढ़ना है। सबसे पहले बच्चा लोग उनके लिए आती है एसएससी की मल्टीटास्किंग की नॉन टेक्निकल की हमारी गाइड आती है, राइट। अरिहंत पब्लिकेशन की एक गाइड है, थोड़ी सी झलक आपको दिखा देता हूं क्या है ये बुक। देखिए ये बुक आपको ऐसी देखने को मिलती है, थोड़ा सा मैं ऊपर करता हूं इसको, थोड़ा सा ये दिख रहा है, क्लियर हो रहा है। देखिए एसएससी मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल 2021 की गाइड है ये, अभी ये अपडेट नहीं हुई है, लेकिन ऑलमोस्ट सेम यही मिलेगा आपको 2022 के लिए भी, 2023 के लिए भी। बस यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर पेपर ऐड हो जाता है। जितने भी सेक्शन की यहाँ पर नॉलेज वगैरह है सब कुछ सेम रहती है। तो अगर इनकेस अगर आप ये भी परचेस करते हैं तो कोई कुछ नहीं प्रॉब्लम आपके साथ आएगी, क्योंकि मैं प्रीवियस ईयर की आपको अलग से एक बुक परचेस कराऊंगा जिसमें आपको सैंपल पेपर भी मिलेंगे ताकि आपको प्रैक्टिस हो सके। हो रहा है बच्चों क्लियर? अरिहंत एक्सपर्ट की ये हमारी बुक है जिसको आप परचेस कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं यहां पर भी आपको हाईलाइट करके बता देता हूं। SSC मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल है, ठीक है, अरिहंत एक्सपर्ट की ये बुक है जिसको आप परचेस करनी है। रिव्यूज वगैरह सब कुछ चेक करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्राइस वगैरह सब कुछ आप देख सकते हैं। ऑफलाइन भी आपके मार्केट में ये मिल जाएगी अगर आप भाई ऑनलाइन नहीं परचेस करनी है। वैसे तो आप डिस्काउंटेड प्राइसेस में इतनी ही इससे ज्यादा प्राइस में आपको मार्केट में मिलने वाली है। तो अगर आप लिंक के थ्रू आप परचेस करते हैं तब भी वही बात होती है, ऑफलाइन जाके परचेस करेंगे तब भी वही बात होती है, वो आप आपके ऊपर है, राइट, जैसे भी आप परचेस करना चाहते हैं, राइट, कोई कंपल्शन नहीं है। बुक मैं बता रहा हूं आपको बेस्ट बुक, मार्केट में इससे बढ़िया बुक आपको नहीं मिलेगी, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है सैंपल पेपर की और सॉल्ड पेपर की, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर वो आप बच्चे हैं जो कि एक ही बुक से पढ़ना चाहता है तो ये दोनों बुक बच्चा लोगों आपको पढ़नी ही पढ़नी है। एम आई मेकिंग सेंस? पूरा बच्चों क्लियर? एक तो गाइड और आप ये सैंपल पेपर, और कोई बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आप सिर्फ दो बुक से ही काम चला लेते हैं, लेकिन आपको एक एक चीज पढ़नी है, शुरुआत से लेकर एंड तक रट लेनी है दोनों बुक्स आपको। यस और नो, क्लियर हो पा रहा है बच्चों? चलिए दूसरे बुक के दर्शन करा देता हूं आपको। देखिए 15 प्रैक्टिस टेस्ट मैंने आपके लिए दिए हैं, मेरी नहीं है, यह है दिशा एक्सपर्ट की है। 15 प्रैक्टिस सेट्स हैं, 6 सॉल्व पेपर हैं 2014 से 2021 के लिए, राइट, और 3 ऑनलाइन टेस्ट है। अब इससे ज्यादा क्या जान लोगे क्या यार, है ना। तो सब कुछ आ गया यहाँ पर, प्राइसेस आप देख सकते हो, सब कुछ आपके सामने है, पारदर्शिता है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी है। ये दो बुक आपको परचेस करनी है इफ इन केस अगर आप वो छात्र हैं जो कि अलग अलग सेक्शन के बुक परचेज नहीं करना चाहते। दो इनफ है, लेकिन इनफ कब है, जैसे मैंने बताया आपको, एक एक चीज घोट कर पीनी है दोनों बुक्स की, इसके अलावा और कुछ करने की जरूरत नहीं है। एम आई मेकिंग सेंस? हो रहा है बच्चों क्लियर? चलिए अब बात करते हैं उन होनहार छात्र की जिनको अलग अलग सेक्शन की बुक पढ़नी है। द फर्स्ट वन हम बात करने वाले हैं बच्चा मैथ्स की, है ना। मैथ्स के लिए thirty days wonder, one of my favourite book है, थर्टी डेज वंडर आपको पढ़नी है, राइट। एस चंद पब्लिकेशन की ये हमारी बुक आती है। ये बहुत सारे एग्जामिनेशन आपके CGL, CHSL, bank PO, bank clerk, SBI सब के लिए चल जाएगी, इसलिए मैं आपको ये रेफर कराता हूँ, राइट। ऐसा नहीं है कि ये एग्जाम के लिए ले ली, ये एग्जाम पास नहीं हुआ तो खेल खत्म, ये बुक बेचनी पड़ेगी, ऐसा नहीं होगा। जिंदगी भर के लिए ये बुक आपके काम आने वाली है। पूरा बच्चों क्लियर? मैथ की थर्टी डेज वंडर है, नाम से पता लग रहा है, तीस दिन में आपको जितने भी टेक्निकल एनालिस्ट होते हैं, एनालिसिस होते हैं, सारे टॉपिक होते हैं, सब कुछ कवर हो जाएगा आपको, राइट। एक और बुक देखिए मैथ की, मैंने यहां पर दो बुक आपके लिए रेफर कर रखी है, ठीक है। एक है दिशा एक्सपर्ट की shortcut in quantitative aptitude, shortcut मान के चलिए, देखिए मैं थोड़ा सा आपको एग्जांपल देके बताता हूं कि इफ इन केस आपकी मैथ बहुत स्ट्रांग है, पहले से ही मैथ की बुक है, आर एस अग्रवाल है, थर्टी डेज वंडर है, या फिर आपको ऑब्जेक्टिव अर्थमेटिक के राजेश वर्मा सर की है, राइट, या फिर अड्डा 24/7 की कोई बुक है, राइट, तो तब आपको ये 30 डेज वंडर नहीं परचेज करनी है। सिर्फ आप ये शॉर्टकट इन क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, मैं इसके दर्शन भी आपको कराया हूं। देखिए shortcut in quantitative aptitude for competitive examination, ठीक है, ये आप बुक परचेज कर सकते हैं, ठीक है। यहां पर क्या मिल जाएगा, क्विक रिवीजन के लिए जितने भी चैप्टर्स होते हैं मैथमेटिक्स में सबका आपको क्विकली रिवीजन हो जाएगा इससे, ठीक है। Shortcut in quantitative aptitude for competitive examination, नाम से पता लग रहा है शॉर्टकट है, राइट, तो एक क्विक रिवीजन के लिए बहुत ही शानदार बुक है। इफ इन केस सब कुछ ही आपको पढ़ना है, कुछ भी आइडिया नहीं है मैथमेटिक्स में, तो और ये दोनों बुक्स आप ले सकते हैं। फिर भी कि सर हमें दो बुक नहीं पढ़नी है सर, मैथ की सिर्फ एक बुक बताओ, तो आप 30 डेज वंडर से आपका काम चल जाएगा। यस और नो, राइट। मैं आपका खर्चा नहीं करा रहा, बिल्कुल बजट में जो आपके बनता है वो आपको बता रहा हूँ। यस और नो, क्लियर हो पा रहा है? मैथ की पहले से ही बुक है तो 30 डेज वंडर भी लेने की जरूरत नहीं है, उससे काम चला लो, चल जाएगा, राइट। फिर आपको देखिए एक और चीज बता दूं, इंडिविजुअल सेक्शन को प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर गाइड से प्रिपेयर कर रहे हैं, एमटीएस का, SSC MTS के सॉल्व पेपर प्रैक्टिस टेस्ट, ये जो बुक है, ये जो बुक है ये लेनी ही लेनी है, ठीक है बच्चा लोगों, राइट। एक कैटेगरी के बच्चे जिनको गाइड से प्रिपेयर करना है उनको तो लेनी ही लेनी है, इंडिविजुअल सेक्शन के लिए भी जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी ये बुक तो हमें लेनी ही लेनी है, राइट। इससे क्या होगा, मैथ की पहले से ही बुक है तो उससे काम चला लो, फिर हम इससे प्रैक्टिस टेस्ट से आइडिया लगा लेंगे किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं। यस और नो, क्लियर हो रहा है? चलिए नाउ आते हैं हम रीजनिंग की तरफ बच्चा लोगों, ठीक है। रीजनिंग इंपॉर्टेंट है, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग नाम से बोला जाता है। One of the best book ये यहां पर भी मैं आपके लिए रेफर कर रहा हूं, टेस्ट ऑफ रीजनिंग, ठीक है, how to crack the test of reasoning, बहुत ही शानदार बुक है, जयकिशन सर की ये बुक है, राइट। अरियंत अरियंत एक्सपर्ट की, जी हाँ, पब्लिकेशन अरियंत एक्सपर्ट का ही है। अरियंत की ये बुक है, बहुत ही शानदार बुक है, सालों से टॉपर्स के द्वारा फॉलो करी गई बुक है, सिंपल टू इंप्लीमेंट, जिसमें verbal, analytical, non verbal reasoning के सारे पार्ट आपके क्लियर हो जाते हैं, राइट। प्राइस आप देख सकते हैं, कोई भी मैंने हजार, दो हजार, तीन हजार की बुक आपके लिए रेफर नहीं करी है, बजट फ्रेंडली बुक मैं सारी आपको रेफर कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर भी बच्चा लोगों को दो चीजें मैंने रेफर करी हैं, जैसे आपको पता लग रहा होगा, यहाँ पर भी मैंने शॉर्टकट इन रीजनिंग रेफर करी है क्विक रिविजन के लिए। अगर आपकी रीजनिंग अच्छी है तो सिर्फ ये आप परचेस कर सकते हैं, कुछ नहीं आता रीजनिंग में तब आपको ये लेनी है, रीजनिंग की पहले से ही है तो ये शॉर्टकट रीजनिंग ले लो, और एमटीएस के हम सॉल्व पेपर तो लगाएंगे ही लगाएंगे, राइट। इसकी भी मैं आप दर्शन करा देता हूँ आपको शॉर्टकट इन रीजनिंग के लिए, ये रही, देखिए shortcut in reasoning verbal cover हो गया आपका, थोड़ा सा मैं आपको हाईलाइट करके बता देता हूँ, वर्बल कवर हो गया, नॉन वर्बल, एनालिटिकल, क्रिटिकल, सारे जितने भी रीजनिंग के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होते हैं वो आपके कवर हो जाते हैं, राइट। प्राइस वगैरह सब कुछ आप देख सकते हैं, रेटिंग वगैरह सब कुछ आप देख सकते हैं, सारी टॉपर्स के द्वारा फॉलो करी गई बुक ही मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, ठीक है। कोई भी एरी गैरी बुक मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा। Then you have a English language बच्चा, है ना, इंग्लिश लैंग्वेज के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ मैं एक बुक एसपी बख्शी सर की, one of my favourite author, ठीक है। इंग्लिश के लिए एसपी बख्शी सर की आपको रेफर कर रहा हूँ, इसके अलावा कुछ भी पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है। इसके भी दर्शन अगर आपको करने हैं तो ये रही हमारी book objective general English by SP Bakshi sir, Bible है ये इंग्लिश के लिए, ठीक है। ये लेटेस्ट एडिशन है इसका, प्रीवियस ईयर भी परचेस करते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इसका लेटेस्ट एडिशन है जो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उसके थ्रू जो भी आप परचेस करते हैं वो सारे करंट एडिशन के ही मैंने रेफर कर रखे हैं, ठीक है। बच्चे लोगों, हमारा जो सेकंड पेपर होता है ना, लेवल सेकंड, उसमें डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश आती है, है ना, जिसमें आपको लेटर और ऐसे लिखना पड़ता है, याद है ना। मैं अलग से एक सेपरेट वीडियो भी बनाऊंगा सिलेबस का, एग्जाम पैटर्न का, तब वहां से आपको आइडिया लग जाएगा। उसके लिए बहुत ही अच्छी बुक है, अगेन एसपी बख्शी सर की ये बुक है जो कि आप परचेज कर सकते हैं स्पेसिफिकली डिस्क्रिप्टिव पार्ट को, क्योंकि वो भी आपका एसेंशियल है, वो भी आपका मेरिट में काउंट होता है, ठीक है। टायर फर्स्ट जो आपका होगा वो तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, टायर सेकंड जो होगा हमारा वो डिस्क्रिप्टिव होगा, पता है ना, थोड़ा बहुत पैटर्न का तो आइडिया होगा आपको, ठीक है। तो डिस्क्रिप्टिव के लिए ये बहुत ही शानदार हमारी बुक है, ठीक है, जिसमें ऐसे राइटिंग, ठीक है, report writing, precise writing, letter writing सब कुछ क्लियर हो जाता है। यस और नो? देखिए मेन पेज पे आते हैं, मेन पेज में ये रही हमारी बुक, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो रहा है आपको, ठीक है। बात आती है जनरल अवेयरनेस के। जनरल अवेयरनेस में बच्चों दो एस्पेक्ट होते हैं हमारे क्लियर, ठीक है। एक होता है जीके की दो बुक मैंने यहाँ पर रेफर कर रखी है, एक होती है डेड जीके, ठीक है, एक होती है करंट अफेयर सीए, ठीक है। डेड जीके के लिए दोनों एस्पेक्ट जनरल साइंस का भी कवर करना है और जीके का भी कवर करना है, तो उसके लिए लूसेंट से बढ़िया और कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। अब यहां पर करंट अफेयर्स के लिए मनोहर पांडे सर की आती है जनरल नॉलेज 2022, वो आप रेफर कर सकते हैं, या फिर अगर आप प्रतियोगिता दर्पण पढ़ते हैं तो आप वो रेफर कर सकते हैं, या फिर अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, ठीक है, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो आपको कोई बुक फॉलो करने की जरूरत नहीं है करंट अफेयर्स के लिए, सिर्फ आप डेली न्यूज़पेपर से ही काम चलवा लेंगे अपना। लेकिन अगर आप न्यूज़पेपर रीडिंग की आदत नहीं है तब आपको ये बुक परचेज कर सकते हैं, या फिर पीडी, या फिर है सारी बुक परचेज नहीं करनी, या तो ये तीन बुक तो हमें परचेज करनी ही करनी है, क्योंकि ये डेट जीके को कवर करेगी और ये जनरल नॉलेज को कवर करेगी। हो रहा है बच्चों क्लियर? क्लियर हो पा रहा है, राइट। अब देखिए थोड़ा और इजी कर दूं, ये तीन बुक हो गई। कई बच्चे बोलते हैं सर ये तो बजट हमारा बिगड़ जाएगा, तीनों में से एक बुक बताओ सर जल्दी जल्दी जल्दी, ये आप परचेज कर लेना मनोहर पांडे सर की, ठीक है, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं वो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट भी मिल जाएंगे जो कि जनरल साइंस और जीके में कवर होते हैं। अगर बहुत ही अच्छे लेवल पे तैयारी करनी है, full out of full score करना है जीके में, तब ये तीन बुक रेफर कर लेना। यस और नो? करंट अफेयर्स के लिए ये स्पेसिफिक बुक है। करंट अफेयर्स अगर पीडी से पढ़ना चाहो, प्रतियोगिता दर्पण से, तो भी पढ़ सकते हो। न्यूज़पेपर रीडिंग डेली करते हो तो आपको ना पीडी की जरूरत है ना मनोहर पांडे सर की बुक की जरूरत है, आप न्यूज़पेपर रीडिंग से ही काम चला लोगे, राइट। बुक थोड़ा दर्शन करा दूं आपको, ये रही हमारी लूसेंट की आ, बाइबल बोलते हैं जीके की, लूसेंट के लिए, डेट जीके के लिए, ठीक है। ये अगर आप पढ़ लेते हैं तो और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, किसी भी, आई मीन किसी भी, right. Then you have Manohar Pandey sir की जनरल नॉलेज 2022, ये आपको परचेज करनी है बच्चों जीके के लिए, ठीक है। क्लियर हो पा रहा है? जीके के लिए आपको ये परचेज करनी है, बहुत ही शानदार बुक है, ठीक है। One of the most sought after book है ये करंट अफेयर्स जीके के लिए, 2022 2023 नाम से ऐसे निकालते रहते हैं मनोहर पांडे सर, है ना। तो ये बुक आप परचेज कर सकते हैं। हो रहा है बच्चों क्लियर? ठीक है। एक एक चीज मैंने बता दी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको प्रोवाइड करा दिया है, उस लिंक के थ्रू खरीदेंगे तो मुझे भी सपोर्ट मिलेगा। इफ इन केस उस लिंक के थ्रू नहीं खरीदना तो नाम नोट कर लीजिए बुक्स वगैरह का, ऑफलाइन मार्केट में जाइए, सारी बुक्स आपको वहां पर मिल जाएगी। कहने का मतलब यह है जितनी जल्दी हो सके इस एग्जामिनेशन की तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। तगड़ा कंपटीशन है, तगड़ा मतलब तगड़ा, लाखों बच्चे अप्लाई करते हैं इस एग्जामिनेशन के लिए, इसलिए जी जान लगाकर आपको मेहनत करना है। और मैं पूरा श्योर हूं कि जो बच्चे भी इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं बहुत मेहनती बच्चे हैं, मेहनत करेंगे और इस एग्जामिनेशन को क्रैक करेंगे। चलिए बच्चों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.